Hello dear students, I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो आज के लेक्चर में हम लोग एक इंपॉर्टेंट रीएजेंट के टेक्निक को समझने जा रहे हैं। देखिए, कोई भी रीएजेंट को पढ़ने का दो तरीका होता है। एक तरीका क्या होता है कि आप बेसिक के थ्रू जाओ और प्रोडक्ट का फॉर्मेशन करो, उसे हम लोग कहते हैं कि वो मैकेनिज्म के थ्रू हम लोग जो है क्वेश्चन को डील करेंगे। दूसरा तरीका होता है रीएजेंट को पढ़ने का कि आप टेक्निक जान लो उसका और उसके थ्रू आप प्रोडक्ट बनाओ। लेकिन दोनों में से मैं आपको प्रीफर कहूँगा करने के लिए कि आप टेक्निक वाला करो, इसलिए क्योंकि एग्जाम में आपको कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन डील करना होता है और वहाँ पे जो है आपका टेक्निक वाला जो है वो कॉन्सेप्ट ज़्यादा अच्छे से काम आता है। मैकेनिज्म वाला भी काम आता है, नो डाउट वो बेसिक है, लेकिन थोड़ा सा वो आपका ज़्यादा समय ले लेगा। तो उसी यही सब पॉइंट को ध्यान में रखते हुए मैं आज क्या कर रहा हूँ, एक इंपॉर्टेंट रीएजेंट लेने जा रहा हूँ जिससे आप लोग ऑलरेडी फैमिलियर हो गए। लेकिन इस लेक्चर को पूरा एंड तक देखने के बाद आप जान जाओगे कि अगर ये रीएजेंट का कहीं पे भी रिएक्शन में यूज होता है तो किस टाइप का प्रोडक्ट का फॉर्मेशन होगा, ये आप कॉन्फिडेंट के साथ इस क्वेश्चन को बना पाओगे। और उस रीएजेंट का नाम है PCl5, phosphorus pentachloride. इसको मैं तीन केस में डील करूंगा। सबसे पहले यहाँ साइड में मैं क्या करता हूँ, इसका स्ट्रक्चर ड्रॉ कर देता हूँ। I hope आप सब इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में इसका स्ट्रक्चर पढ़े हुए होंगे। फॉस्फोरस को सेंटर में ले लीजिए और चारों तरफ जो है पांच जो है वो क्लोरीन एटम जो है सिंगल बॉन्ड के साथ अटैच हो जाएगा इस तरीके से। तो PCl5 का स्ट्रक्चर यहाँ पे बन गया। अब सबसे पहला जो हम लोग केस लेने जा रहे हैं, तो केस वन जो है, केस वन में हम लोग लेंगे क्या कि जब हमारे सामने ऐसा स्ट्रक्चर रहे, ऐसा कंपाउंड रहे जिसमें क्या हो, कार्बन और ऑक्सीजन के बीच सिंगल बॉन्ड हो और तब PCl5 के साथ रिएक्शन कराना हो, तो किस टाइप का हम लोग प्रोडक्ट का फॉर्मेशन करेंगे। इसके लिए सबसे पहले कुछ हमें एग्जाम्पल ही लेना पड़ेगा। सपोज कीजिए हम लोग यहाँ पे ले लेते हैं इथेनॉल का C two H five O H का, ठीक है। तो ये हमारा बेसिकली क्या हो गया, ये एक अल्कोहल हो गया और इसमें देख पा रहे हो कार्बन जो है और ऑक्सीजन सिंगल बॉन्ड के साथ अटैच है, तो ये केस से मैच कर रहा है। अगर इसका रिएक्शन कर दिया जाए कि phosphorous pentachloride के साथ कराना है, तब आप कैसे करोगे। तो यहाँ पे बस मैं जो केस वाइज जो है टेक्निक बताते जा रहा हूँ उसको बस ध्यान से सुनना है और नोट करते चलना है, सिर्फ सुनने से काम नहीं होगा, नोट कर लीजिए और इस पर जो है प्रैक्टिस कर लीजिएगा क्वेश्चन, तब आपको बहुत अच्छे से सेट कर जाएगा। यहाँ पे देखिए अब क्या है ना कि जब भी आपको कार्बन और ऑक्सीजन के बीच सिंगल बॉन्ड दिखेगा तो इसमें आपको इसका ब्रेक कर देना है, और यहाँ पे जो है ना ये बॉन्ड को ब्रेक कर देना है। इधर से बॉन्ड को ब्रेक किया और ऑक्सीजन के साथ हाइड्रोजन भी सिंगल बॉन्ड है, इसको ब्रेक कर दिए। अब थोड़ा सा यहाँ पे फोकस करना है, यहाँ पे फोकस करेंगे तो आप देखेंगे कि ये जो C two H five group था ना, इसमें जो है यहाँ का एक, एक बॉन्ड को हमने ब्रेक किया, यानी एक वैलेंसी फ्री हुआ, और ये ऑक्सीजन को एक तो ये अल्काइल ग्रुप यानी C two H five group से ब्रेक किए और एक एच से ब्रेक किया, तो यहाँ दो बॉन्ड ब्रेक हुआ यानी दो वैलेंसी फ्री हुआ ऑक्सीजन का। और ये हाइड्रोजन में जो हम लोग एक बॉन्ड ब्रेक किए तो एक वैलेंसी फ्री हुआ। अब देखिए अब हम लोग करेंगे क्या ना कि जब ये हाइड्रोजन का एक बॉन्ड टूटा, एक वैलेंसी फ्री हुआ, तो ऑब्वियस सी बात है इसको अब कोई और चाहिए, एक और बॉन्ड चाहिए ना जिससे अटैच हो जाए, क्योंकि एक बॉन्ड तो बेचारा का टूट चुका है। तो यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, PCl5 में हम लोग देख पा रहे हैं कि अच्छा खासा जो है यहाँ पे क्लोरीन एटम है, तो एक क्लोरीन एटम जो है यहाँ से उठाएंगे और ये जाके अटैच हो जाएगा HCl के साथ। अब इधर देखिए इस बेचारे को भी चाहिए कि भाई मेरा भी एक बॉन्ड टूट चुका है, मेरा भी एक वैलेंसी फ्री हो गया, अब मुझे भी एक बढ़ना है, तो एक और क्लोरीन यहाँ से मिल जाएगा कि भाई ले तू भी ले ले, तो दो क्लोरीन दे दिया। तो अब यहाँ पे कितना बचा, यहाँ PCl3 बचा। और मजे की बात क्या है कि ये फास्फोरस ट्राइक्लोराइड में भी जो है ना दो क्लोरीन निकल जाने के कारण दो वैलेंसी फ्री हो गया, ठीक उसी तरीके से जैसे ऑक्सीजन में यहाँ दो बॉन्ड टूटा, दो वैलेंसी फ्री हो गया। तो ऑक्सीजन कहेगा भैया मेरा भी दो वैलेंसी फ्री है और तेरा भी दो वैलेंसी फ्री है, तो हम लोग क्या करते हैं आपस में अटैच कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए स्ट्रक्चर कैसे बनेगा, PCl3 जो है ये तो इस तरीके से रहेगा और ऑक्सीजन जो है ये डबल बॉन्ड इसके साथ अटैच कर लेगा, तो ये फॉर्मेशन कर लेगा। अब देखिए प्रोडक्ट बड़े आसानी से बन गया, अब आपको कुछ नहीं करना है। देखिए सी टू एच फाइव जो हमने किया उसी को प्रोडक्ट यहाँ पे लिख लेते हैं, सी टू एच फाइव। आप बोलिए एक सी एल यहाँ से अटैच हुआ तो C two H five C L होगा कि नहीं होगा? बिल्कुल होगा। एक एच जो है एक सी एल के साथ अटैच कर लिया, बिल्कुल होगा, एच सी एल हो गया यहाँ पे, ठीक है, एच सी एल हो गया। अब यहाँ पे क्या PCl3 बचा था, दो वैलेंसी फ्री हो गया था फास्फोरस का, जैसे ऑक्सीजन का दो वैलेंसी फ्री हुआ था, तो यहाँ क्या हो जाएगा पी ओ और सी एल थ्री, ये आ गया ना, यही स्ट्रक्चर तो मैंने दिखाया, स्ट्रक्चर मेन मैंने इसीलिए दिखाया था, यही मेन पर्पस था। तो ये प्रोडक्ट आपको क्लियर हो गया कि ये प्रोडक्ट क्या बन गया, C two H five C L बन गया, एच सी एल बन गया और P O C L three बन गया। इस केस में चलिए एक और एग्जाम्पल हम लोग देख लेते हैं, ये तो अल्कोहल का हम लोगों ने देखा था, अब नेक्स्ट एग्जाम्पल जो है इसी केस का वो ईथर का देख लेते हैं। सपोज कीजिए यहाँ पे सी टू एच फाइव है, ओ है और ये क्या है सी एस थ्री है, और भैया इसका रिएक्शन जो है हम लोग phosphorous_derivatives यानी PCl5 के साथ करा रहे हैं। अब यहाँ पे देखिए क्या यही केस है, पहला केस ही बिल्कुल है, क्योंकि कार्बन और ऑक्सीजन भी सिंगल बॉन्ड है, यहाँ भी कार्बन ऑक्सीजन भी सिंगल बॉन्ड है, तो सिंगल बॉन्ड जहाँ रहेगा ना तो ब्रेक कर देना है। जैसे उस केस में हम लोगों ने ब्रेक किया था तो एक तो अल्काइल ग्रुप के साथ ब्रेक हुआ था और दूसरा ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच सिंगल बॉन्ड था तो वो ब्रेक हुआ था। यहाँ इस केस में क्या है कि दोनों तरफ जो है वो अल्काइल ग्रुप ही है, तो कोई बात नहीं है, दोनों अल्काइल ग्रुप के बॉन्ड को ब्रेक करेंगे। तो यहाँ वैलेंसी एक फ्री हुआ तो एक क्लोरीन इधर से लेगा, ठीक है, तो एक क्लोरीन ले लिया C two H five C L, यहाँ पे भी एक वैलेंसी फ्री हुआ, एक और क्लोरीन लेगा, ये हो गया। PCl3 बचा, यहाँ दो वैलेंसी फ्री हो गया फास्फोरस का और ऑक्सीजन का भी दो वैलेंसी फ्री हो गया, तो यहाँ पे PCl3 आ जाएगा। तो अब देखिए प्रोडक्ट क्या बनेगा, आप लोग आराम से लिख पाओगे। अब C two H five C L हो गया, यहाँ पे हो जाएगा P O C L three हो जाएगा और यहाँ क्या हो जाएगा C S three C L हो जाएगा। क्या आप, आप ये प्रोडक्ट नहीं लिख पाओगे? बिल्कुल लिख पाओगे, क्योंकि आप आपको टेक्निक पता चल गया। दो हो गया। अब तीसरा यहाँ पे हम लोग एक और एग्जाम्पल इसका देख लेते हैं। तीसरा एग्जाम्पल हम लोग लेते हैं साइक्लिक ईथर का, जिसे आप लोग एक और नाम से जानते होगे, डैट इज इपॉक्साइड। इस तरीके से ले लिए। अब देखिए ये भी पहला केस है कि नहीं। अब इसमें सपोज कीजिए PCl5 के साथ रिएक्शन हो रहा है, ये तो आप कॉमन मान के चलो कि सब में PCl5 ही इस वीडियो में रिएक्शन हम लोग करवाएंगे। तो यहाँ पे इपॉक्साइड है, साइक्लिक ईथर है, तो यहाँ देखिए ये कार्बन ऑक्सीजन के साथ सिंगल बॉन्ड और ये कार्बन भी ऑक्सीजन के साथ सिंगल बॉन्ड। तो मैंने क्या कहा कि जहाँ भी सिंगल बॉन्ड है उसको ब्रेक कर देना। अब ब्रेक कर देंगे भैया, तो अब देखिए सीन क्या क्रिएट होगा, सीन क्रिएट होगा ये कार्बन का एक वैलेंसी फ्री हो गया, ठीक है, एक बॉन्ड टूटा एक वैलेंसी फ्री हो गया, तो एक क्लोरीन इधर अटैच हो गया। ये कार्बन का भी भैया एक वैलेंसी फ्री हो गया, तो एक और क्लोरीन अटैच हो गया, काम खत्म। इसका दो बॉन्ड टूट गया तो दो वैलेंसी फ्री हो गया, तो ये पीओ सी एल थ्री आ गया। तो क्या ये प्रोडक्ट बन गया? मैंने क्या कोई इसमें रॉकेट साइंस यूज़ किया? नहीं, बिल्कुल मैं आपको टेक्निक के थ्रू ही ले जा रहा हूँ। अब यहाँ पे ये पहला केस हमारा यहाँ पे आपको आई होप बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। दूसरा केस नंबर सेकंड ले रहे हैं, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ केस सेकंड। केस सेकंड में हम लोग क्या कर रहे हैं, कार्बन और वैसा वैसा कंपाउंड ले रहे हैं जिसमें क्या हो कि कार्बन और ऑक्सीजन के बीच डबल बॉन्ड हो, ठीक है, कार्बन ऑक्सीजन के बीच जो है डबल बॉन्ड हो। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे हम लोग ये एग्जांपल ले लेते हैं, एग्जांपल से ही समझ में आएगा, और आर डैश ले लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे ये हो गया हमारा कीटोन का। अब इसका रिएक्शन हम लोग कराते हैं PCl5 के साथ। अब देखिए यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे अब देखिए जैसे सिंगल बॉन्ड को ब्रेक किया ना, अब यहाँ पे क्या हुआ, डबल बॉन्ड एक साथ दोनों डबल बॉन्ड को ब्रेक कर देना है। यहाँ पे नो डाउट मैकेनिज्म के थ्रू भी मैं आपको बता सकता हूँ, लेकिन वो थोड़ा लेंदी हो जाएगा, इसलिए आप टेक्निक के थ्रू जानो। ऐसे केस में तुरंत टेक्निक कैसे अप्लाई करो, तो दोनों बॉन्ड टूट जाएगा, दोनों बॉन्ड टूट जाएगा तो भैया ये कार्बन का जो है दो, दो बॉन्ड टूट गया ना एक साथ, तो ये दो वैलेंसी इसका फ्री हो गया, दो वैलेंसी फ्री हो गया, तो ये कार्बन पे एक वैलेंसी पे एक क्लोरीन, दूसरा वैलेंसी पे एक और दूसरा क्लोरीन और आर डैश, एक प्रोडक्ट तो ये बन गया, यहाँ से ऑक्सीजन फ्री हो गया और यहाँ से बेचारा PCl5 से तो दो क्लोरीन इधर चला गया तो POCl3 हो गया, तो ये प्रोडक्ट बन गया। आई होप इस यहाँ तक किसी भी स्टूडेंट को डाउट नहीं होगा। चलिए एक और यहाँ पे फटाफट से हम लोग एक और एग्जाम्पल कर लेते हैं इस केस का। इस केस का हम लोग एक रिंग ले लेते हैं, डबल बॉन्ड ओ कर लेते हैं और यहाँ पे हम लोग PCl5 कर लेते हैं, ठीक है। अब क्या होगा ना कि यहाँ पे फिर देखिए ये कौन सा केस है, कार्बन ऑक्सीजन के बीच डबल बॉन्ड, तो एक साथ डबल बॉन्ड को हटा देंगे, डबल बॉन्ड को एक साथ हटा देंगे तो यहाँ पे इस कार्बन पे यानी ये पॉइंट जो है कार्बन का, इस पे जो है दो वैलेंसी फ्री हो गया तो एक क्लोरीन अटैच हो जाएगा, एक और क्लोरीन अटैच हो जाएगा और यहाँ से क्या हो जाएगा, यहाँ से ऑक्सीजन फ्री हो गया तो फॉस्फोरस ऑक्सीक्लोराइड POCl3 बन गया। तो आई होप यहाँ तक किसी भी स्टूडेंट को डाउट नहीं हो रहा होगा, ठीक है। बहुत सिंपल, बहुत सिंपल ढंग से मैं वन बाई वन चीज़ों को करते जा रहा हूँ। अब देखिए एक तीसरा केस अब हम लेने जा रहे हैं। आप में से बहुत स्टूडेंट को डाउट आ रहा हो कि सर एक एग्जाम्पल तो आपने बताया जहां कार्बन ऑक्सीजन की सिंगल बॉन्ड हो तो चले सिंगल बॉन्ड को ब्रेक कर दिया, कार्बन ऑक्सीजन की सेकंड केस में आपने बताया डबल बॉन्ड हो तो डबल बॉन्ड को ब्रेक कर दिया। अब कोई तीसरा केस हमें देखने को मिल जाए, सपोज कीजिए कि जहां पे क्या है कार्बन ऑक्सीजन के बीच डबल बॉन्ड हो और साथ ही साथ उसी में कार्बन ऑक्सीजन के बीच सिंगल बॉन्ड भी हो, तब किसको हम लोग प्रेफरेंस देंगे, किसको पहले तोड़ेंगे। तो उस केस में आप बहुत अच्छे से अगर नोटबुक में नोट डाउन कर रहे हो ये सब पॉइंट, तो उस केस में आप कार्बन ऑक्सीजन के बीच जो सिंगल बॉन्ड है ना उसको प्रेफरेंस देंगे ब्रेक करने के लिए। कैसे, तो चलिए एग्जाम्पल से डील करते हैं। बिना एग्जाम्पल से डील किए मजा कहाँ आने वाला है, और बि-, और बिना एग्जाम्पल डील किए आपको समझ में भी उतना अच्छे से नहीं आ पाएगा। तो यहाँ पे अब हम लोग क्या करते हैं, PCl5 ले लेते हैं। अब देखिए है क्या ना कि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कार्बन और ऑक्सीजन के बीच डबल बॉन्ड है और यहाँ कार्बन और ऑक्सीजन के बीच सिंगल बॉन्ड है, तो इसको हम लोग छुएंगे नहीं, ये सिंगल बॉन्ड को तोड़ देंगे, इधर तोड़ दिए तो अब देखिए भैया यहाँ पे जो है ये कार्बन की वैलेंसी एक फ्री हुई तो एक सी एल अटैच हो गया, ये दो फ्री हुआ तो POCl3 आ गया और ये एक फ्री हो गया तो HCl आ गया। बताइए एक ही रफ्तार में मैंने प्रोडक्ट लिख दिया कि नहीं, बिल्कुल लिख दिया। अब चलिए एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं, इसमें एक और एग्जाम्पल देखते हैं। तो यहाँ पे इस तरीके से रिंग ले लिया हम लोगों ने, यहाँ पे सी डबल ओ और OH हम लोग इस तरीके से यहाँ पे क्या करते हैं, OH कर लेते हैं। अब ये PCl5 के साथ रिएक्शन हो रहा है। अब PCl5 के साथ रिएक्शन हो रहा है तो देखिए कार्बन ऑक्सीजन के बीच का डबल बॉन्ड को छुएंगे नहीं, ये बॉन्ड को ब्रेक कर देंगे, ये बॉन्ड को भैया ब्रेक करेंगे तो देखिए क्या सीन बनेगा। कार्बन ऑक्सीजन यहाँ पे एक, एक वैलेंसी फ्री हो गया एक बॉन्ड टूटने के कारण, तो इधर भैया Cl हो जाएगा और यहाँ पे ऑक्सीजन दो वैलेंसी फ्री हो गया तो भैया ये POCl3 हो जाएगा और यहाँ क्या हो जाएगा, HCl हो जाएगा। तो आई होप यहाँ तक डाउट नहीं होगा। अब चलिए एक आखिरी सा इंटरेस्टिंग सा केस देखते हैं, वो किसका है, एमाइड का है, R C double bond O. ये बहुत इंपॉर्टेंट है केस, ये आप नोट डाउन कर लेना। और यहाँ पे क्या है, PCl5, तो भैया यहाँ इस केस से क्या हो जाएगा ना, यहाँ H2 और O निकल जाएगा और माइनस एच टू ओ हो जाएगा, और फिर यहाँ पे आर और सी और इधर का डबल बॉन्ड और एक एन के साथ ऑलरेडी एक बॉन्ड है, triple bond R C N यानी साइनाइड का फॉर्मेशन कर लेगा। ठीक है, क्लियर।